वैल ये तो आप सबने सुना होगा कि भीया आज शेर खरीद लो शेर का प्राइस बढ़ जाएगा और तुम्हारा मुनाफ़ा हो जाएगा पर अगर मार्केट में कुछ ऐसी हल चल हो जाए कि शेर का प्राइस टूटने लगे तो क्या होगा तो तो फिर नुकसान हो जाएगा बैट ऐसा नहीं है अगर आपको एक कंसिप्ट के बारे में पता है जिसे हम शॉर्ट सेलिंग करते हैं अगर आप शॉर्ट सेलिंग को समझ गए तो आपको यह समझ आ जाएगा तो मार्केट बढ़ रही है तो हम खरीद रहे हैं प्रॉफिट हो रहा है एक्जाम्पल के तो लोंग किया हुआ है और जब हम बेचते हैं पको बेचन का रूब बेचते कैसे बिना खरीदे भी आप चैनल चैनल अगर आप बेच देते हो तो मたब इसे शॉर्ट करना बहुते है कि मैंने टा तीय स्व् जाता है लॉंग किया मतलब हमने खरीद लिया मुनाफ़ा होगा तो हम बेज देंगे जर्नली लोग ऐसा ही करते हैं पर यह शॉट करने का मतलब नहीं समझाया कि बिना खरीदे बेज दिया यह एक्जामपल मान लेते हैं मेरे एक फ्रेंड है रोहित और रोहित मुझे एक सेक चाहिए बात किया था जै कि मुझे भी फोन नी चाही बड़ मुझे मुझे मुनाफ़ाह कमान मैं तो मेरे एक और ठाण मान लेते हैं सचन अब मैं सचन से बात करता हो कि भी नंगे सबुसक्स का हो एक ज़ए अ फोटोस ले ली थी अब होता क्या है सेचिन को मैं बोलता हूं तिरको फोन मैं आज नहीं दूँगा फोन मैं तुझे दूँगा एक हफते के बाद माले थे सेंडे को मैं तुझे फोन पकड़ा दूगा पर उसके लिए तू कम से कम मेरे बुकिंग करा दे 40,000 रुपे दे तो सेचिन से मैं 40,000 रुपे ले लेता हूं और कहता हूं डिलीवरी पे मुझे 10,000 रुपे और यह 40,000 रुपे लेके मैं किसके पास जाता हूं मैं जाता हूं रोइत के पास और रोइत को बोलता हूं जैसे तूने बोला था 40,000 में मुझे फोन दे देगा तो फोन तो रोईत का था चाहिए सचन को था और बीच में मैंने 10,000 रुपे कमा लिए क्या इसमें कुछ गलत है दा अंसर इस नो तो इसे ही शॉर्ट सेलिंग केते हैं देखो शॉर्ट सेलिंग को जितना मर्जी कॉम्प्लिकेट बना लो मैं 10 गंटे के ऊपर 20 की ऊपर वीडियो ले ले दो ऑल्दो मुझे उसे फोन देना पड़ेगा और यह तो हुआ प्रॉफिट की बात लॉस कैसे हो सकता है लॉस ऐसे हो सकता है कि भी है जब मैं रोईत से बात कर रहा था तो वह कहता जी मैं 40,000 में फोन दोंगा मैं सचन के पास गया और मैंने सचन को बात करी सचन स 50,000 में डील कर ली कि भी है ठीक है मिलको 50,000 रुपे दे और मैं तुझे फोन दे दूँगा मैं गया रोईत के पास दुबारा और इसने बोला जी मैं नहीं देता 40,000 का मैं तो 60,000 का दूँगा अब क्या होगा अब क्यों कि मैंने उस पैसे पकड़ लिए बात खराब हो जा जा गई तो भी आपको शॉर्ट सेलिंग समझ आ गई नाओ यू अंडरस्टूट शॉर्ट सेलिंग लेट मी टेल यू अग्जामपल अभी देखे आपने ए बी सी कंपनी है उसके शेर्स देखे और आज आपने ट्रेंड अनलाइज किया आज जो ट्रेंड ना वह ऊपर नह आजागा शाम तक क्योंकि आपको ऐसा लगता है आपकी अनलेसिस कहती है तो अब इसे खरीजना तो बेवकुफी है क्योंकि अगर प्राइस गिरेगा तो बेवकुफी है बट अगर हम इसे बेच देते हैं तो तो मुनाफ़ा हो सकता है यह बिल्कुल वैसे ही हो गया कि वह हो गई तो बाइंग भी होनी ज़रूरी है बाया अभी नहीं कर रहें बाया कप करोगे जब प्राइस कम हो जाएगा वाओ ऐसा भी होता है ऐसा होता है अगर आप देखोगे मानलो 1500 रुपे हो गया और आपने इसे बेचनी दिया अब खरीद लिया तो यहां पर बाय हो गया जैसे ही आप कोई भी सेल का ओडर लगाते हो आपके डीमेट अकाउंट पे वह माइनस 200 दिखाएगा सुरी तो प्राइज है आपने जितनी भी कॉंटिटी ली मालीजे आपने 10 कॉंटिटी ली तो माइनस 10 दिखाएगा कि अभी माइनस में माइनस को प्लस करना पड़ेगा आपको दुबारा भी खरीदना पड़ेगा तो नेट कॉंटिटी दिन की कितनी हो जाएगी जीरो अब यह कंसेप्ट चलता कैसे और इसमें फायदा क्या होता है भी बता देता हो एक्सचेंज नैशनल स्टॉक एक्सचेंज और बॉंबे स्टॉक एक्सचेंज पे आपकी ट से लगए तो अगर आपकी कॉंटिटी जीरो है तो उन्हें के लगे का ना इस ने शेर ख्रीदना बेचा तो एक दिन में जो करना है वो कर लो उसे बोलते हैं इंट इंट्रियवरी क्या होता है कि लेके रख लिया जी जो लोग स्टॉक्स में लाउंग तम के लिए इन्वे भी बेच हूंगा गड़ जाएगा तो मैं बेचना नहीं चाहता बड़ नों सेम डेमें ट्रेड करते हैं उसे इंट्र डेड ट्रेडिंग बोलते हैं अब इंट्र डे वन्दा क्यों करें एक तो तो क्योंकि वह पहले बेच सकता है फिर घरी सकता है थुस्टरी चीजो उससे म margin यह leverage देते हैं कि आप कई गुना की trade कर सकते हो profit होगा तो कई गुना के हिसाब से हो जाएगा अगर आपके पास 10,000 रुपे हैं या 1,000 रुपे हैं तो आप 1,000 रुपे से 5,000 की 6,000 की trade कर सकते हो यह intraday के अंदर margin facility होती है मैं आपको अभी जस्ट अभी मैं आपको पहले समझा रहा हूं आपको theory समझा जाए फिर practical दिखाएंगे तो इस वीडियो के description और comment box में अलग-अलग brokers के links हैं आप जिस मर्जी broker के साथ अपने डीमेट account को लिए डीमेट अकाउंट होगा तभी आप ट्रेडिंग कर सकते हो डीमेट अकाउंट जब आपके पास आजाएगा जब आप intraday trade करोगे तो होगा क्या कि आपको margin मिलता है और margin से आपका trade बहतर हो जाता है क्योंकि आप 1,000 रुपे लगा के 5,000-6,000 क्योंकि 6 times का आपको एक तरीके से margin facility मिल रही है आप उसे use कर सकते हो इतना अगर आपको समझ आ गया वेलन गुड़ आपको बहुत कुछ समझ आ अब दो चीज़े और समझ लेते हैं मैं जादो तो नहीं समझा रहा ठीक है अब यहाँ पर देखिए आप शॉर्ट सेल कर रहे हैं ठीक है आप शॉर्ट सेलिंग कर रहे हो अब दो concept है हमारे पास दोनों समझते हैं एक तो होता है कि हम share को क्याश के अंदर ट्रेड कर रहे हैं और एक होता है कि हम उसके option को ट्रेड गर रहे हैं अब यह cash और option में फरक है एक्विटी कैश और यहां पर option में क्या फरक है यह भी मैं आपको बता देता हूं option cash का मतलब है कि actual में आप share को ही आप खरीदते हो और बेचते हो और option का मतलब होता है आप उसके option को खरीदते और बेचते यहां पर समझेगा यहां पर चलो आपको समझ आ गया कि आपने कंपनी का एक्विटी कैश के अंदर एक अपने ले लिया उसका शेयर बाई कर लिया सेल कर दिया option ड्रेडिंग के अंदर क्या होता है मान लिए बैंक निफ्टी और आज आपको लगता है कि बैंक निफ्टी आज तूटेगी जैसे कि मुझे लगता है कि आज बैंक निफ्टी नीचे जाएगी तो मैं आपको एक्जाट्लिए अभी इस वीडियो में दिखाऊंगा लाइफ की मैं ट्रेड प्लेस करूंगा आपके सामने और क्योंकि मुझे लगता है आज नीचे जाएगी तो मैं option खरीद लूँगा अभी तो सर आपने बोला बेज दोगे यस option के अंदर दो चीज़े होती है एक होता call option CE call European और दूसरा होता है PE put European तो अगर आप CE खरीदते हो किसी भी option का इसका मतलब होता है market उपर जाएगी तो आपको फायदा होगा और अगर आप put option को खरीद लेते हो तो आप market जब नीचे जाएगी तो आपको मुनाफ़ा होता है तो क्योंकि मुझे लग रहा है आज market नीचे जाएगी तो मैं क्या खरीदने वाला हूँ मैं put option खरीदने वाला हूँ और आपको भी मैं live दिखा हूँगा दूसरी चीज़ अगर आप option के अंदर trade नहीं करना च कि बेचते कैसे हैं यहां पर मैं आपको दोनुही चीज़े दिखाने वाला हूँ कि option के अंदर अगर आपको लग रहा है कि नीचे जाएगा तो आपको पुट को खरीदना है पुट को बेचना नहीं है मैं अभी आपको क्या बोल रहा हूं option buying के ऊपर बोल रहा हूं option selling is a very different concept तो option selling के ऊपर हम video बनाएंगे अभी हम short selling की बात कर रहे हैं यह सारे मिलते जुलते शब्द हैं और लोगों को बहुत confuse करते हैं तो अभी हम short selling की बात कर रहे है short selling basically यहां पर इस चीज से belong करती है but फिर भी आप options के अंदर भी यह चीज कर सकते हो मैं आपको आप दोनों करके दिखाने वाला हूं I hope यहां तक आपको concept समय जा गया now we will see the live demo here we go so यहां पर हम अपना upstrox खोल लेते हैं आज मुझे लगता है कि bank nifty जो है वो तूट सकता है तो nifty bank आप यहां पर देख सकते हैं इसे क्लिक कर देता हूं अब आप देखिए bank nifty already जैसी market खुली है उसके बार तूटना शुरू हो चुका है and क्योंकि bank nifty टूट रहा है यहां पर मैं सर्च करूंगा bank nifty 35200 PE अब PE आपको पता put है तो यहां पर देखिए put आ गया 178 से खोल लेते हैं अब यहां पर आप देख सकते हैं जैसी मैं इसे होला 182 price हो गया अब क्या है कि हम put खरीद रहे हैं मतलब अगर bank nifty गिरेगा तो हमें फायदा होगा अब यहां पर market लगा सकते हो यहां पर trigger price कुछ भी डाल सकते हो कि अगर यह price कम हो जाता है तो हमारा जो सौधा है अपने आप sell off हो जाएगा square off हो जाएगा अब आप देख हमने 179 डाल दें trigger price 150 तो अब यहां पर हमने confirm किया अब आप देखेंगे open में आ गया मतलब अभी यह order हमने place किया है पर complete नहीं हुग है जब तक 179 price नहीं जाएगा तो तक मुझे मिलेगा नहीं आप price देखिए fluctuate हो रहा है 183 आ गया 184 आ गया तो यह उपर नीचे चल रहा ह what do you want is we want कि price 179 जाए देकि मुझे लगता है कि आज bank nifty कम से कम भी 300 point टूटेगा तो क्योंकि अगर यह 300 point टूटा तो हमारा जो 179 आपके देख रहे हैं यह 350 तक भी जा सकता है यहां पर हमारा जो orders हैं इसे मैं modify पर click करता हूँ so you can see 180 cash price आ चुका है तो थोड़ी देर में मुझे लगता 179 भी एक पर को आ जाए तो हमें जो हमारा यह order है complete हो जाएगा all right you can see 179 पर मेरा order complete हो चुका है तो एकदम से हमारा order place हो गया अब यहां पर देख सकते हो 40 रुपे का profit हो रहा है 25 रुपे का loss हो रहा है तो यह देखिए कुछ ही seconds के अंदर fluctuations आती है आप option trading कर रहे हो so it is too fast but अभी आप देखो कि जो प्रेंड है वो नीचे की तरफ ही जा रहा है तो यहां पर मैंने वन मिनिट ग्राफ कोल रहा है अब यहां पर देखिए 13 रुपे का profit 6 रुपे का बहुत दा फरका सकता है बट क्योंकि आज एक सीवे गिरावट देखने को मिल सकती है मार्केट में मुझे लग रहा 300 पॉइंट तक नीचे जाएगा तो यह बहुत बड़ी गिरावट है और अगर इतनी बड़ी गिरावट आती है options के अंदर बल्ले बल्ले हो सकती है अभी जैसी मैं square of पर अगर क्लिक करता हूं review order confirm करते ही यह मेरा sold हो जाएगा देखें यह मैंने sell कर दिया और मैंने आपके सामने यहाँ पे 207 रुपे का profit book करके दिखा आपको कि किस तरीके से profit book होता है और यहाँ पर आप देखिए bank nifty मैंने आप screen shot ले लिया था तो मैं आपको तूट भी चुका है और similarly now you see जो bank nifty का option है कि 303 पॉइंट तक आ गया हमने 187 पर sell किया था and I told you कि यह 300 प्लस जाएगा in fact यह मैं आपको 944 का दिखा रहा हूं एक और screen shot मैं आपको दिखा देता हूं and which I took at 10 o'clock तो 10 बजे यह 342 पे था साड़े 300 के आसपस ने touch किया so आप देखें अगर साड़े 300 के साब से touch किया just calculate हमारा 25 का lot है तो जो हमने खरीदा था आपके सामने 179 पे वो 342 हो गया almost पैसा double हो गया कितनी देर में you just see आदे घंटे के आसपास this money actually multiplied and यहां पैसा नहीं है जब यह market close हुई आज तो close यह और नीचे हुई तो जैसे मैंने आपको expected बताया था कि आज market टूटेगी similarly उसी तरीके से आज market टूटी है and because market टूटी है तो option traders अब यह market टूटी है तो मैंने आपको बुला कि market अगर टूटती भी है तब भी आप profit कमाते हो and this is wonderful thing about option buying जो आपने put खरीदा and short selling का concept है अब आगे म मैं आपको एक stock भी short sell करके दिखाता हूं मैं Pedlight Industries पे click करता हूं BAC Group पे अब यहां पर देखिए 2068 price है अब अगर मुझे लगता है कि इससे भी नीचे जाएगा तो मैं sell पे click करूंगा अब sell क्यों है क्यों है क्योंकि हमें short sell करना है अब मैंने sell पे click कर दिया देखिए आप स price की ऊपर मैं sell करना चाता हूं तो जब यह price जादा जाएगा तभी sell करने का फायदा है तो यहां पे मालीजे 2075 में डाल देता हूं अब let's say 75 टच नहीं हो तो 71 कर देते हैं तो 2071 मुझे लगता है कि यहां से हम sell करेंगे और अब trigger price बलब कितने पे price पहुंच जाए कि automatically आप market order place करना चाते हो तो यह hand to end हो जाएगा अगर आप stop loss लगाना चाते हो भी कर सकते हैं अभी मैंने market order place कर दिया आपके सामने just कि आपको दिखाना है मुझे की sell कैसे करते हैं अभी यह complete हो चुका है जैसे हमारा 207 का profit हो था उसके बाद यहां पर आप देख सकते हो कि हमने net quantity minus मैं मैंने sell किया हुआ है तो आप देख सकते है market में थोड़ा सा movement आया price नीचे गया तो मुझे यहां पर आपको concept clear हो चुक है मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ यहां पर मैंने इंडिया विक्स खोल देते हैं इंडिया विक्स क्या है यह आपको volatility दिखाता है market में क्या है अगर market में movement है तो option traders के लिए तो बले-बले है और similarly अगर आप देखें इंट्रेडे के लिए we want movement हो market में तो इंडिया विक्स पर आप जाके देख सकते है कि movement कैसी है market की अब यहां पर minus 11 और पर देख रहा है so जैसे ही थोड़ा बहुत profit में आएगा I will sell it off just क्योंकि मुझे educational purpose के लिए बनानी दी वीडियो so अब बात है कि आपको concept clear होना चाहिए that what we are doing so अब यह minus 3 हो गया यह ऊपर नीचे कुछ भी जा सकता है it will be little profit and I'll book the profits तो profit से मतलब ह थोड़ा सा और बेट कर ले दें and then we'll sell it off so it is the concept of short selling and I hope you have understood now so जैसे आपने देखा कि मैंने आपको दिखाया कि bank nifty क्योंकि मुझे लग रहा था आज नीचे जाएगा options के अंदर हमें मुनाफा हुआ in fact video बनानी थी थोड़ी देर के अंदर मैंने आपको दिखाया कि थोड़ लोग ना लालच कर जाते हो आप option trading करो internet trading करो लोग कहते हैं जी loss होने के chances बहुत ज्यादा होते हैं इसका सबसे बड़ा reason पता है कि सबसे बड़ा reason क्या है मैं आपको बताता हूं मैंने आपको दिखाया कि profit और भी ज्यादा हो सकता था बड़ जब profit हो रहा होता है तो हम क्य करते हैं या तो लालची हो जाते हैं कि और बड़े का और बड़े का और बड़े का उसके बाद मांके नीचे से लिए चाती है मैं कहता हूं कि यार अगर आपको 10% तक का profit हो गया ना 10% तक का profit होगे हमने 4000 की डेट लगाई थी 4000 पे हमने 200 रुपे कमा लिए हमने उसे बेज दिया 5% के आसपस हमने profit बुक कर लिया अगर मैं वह 40,000 लगाता तो 2000 रुपे कमें को प्रॉफिट जाता एनिवेज थोड़ी दे रुकता तो आपने देखा कि 100% तक का profit होता 100% मलब पैसा दुगना हो जाता कुछी मिंटों के अंदर पैसा डबल होता है लिटरली होता है आपने लाइव देखा है बट बाद आती है कि यह 10-15% का profit हो गया हाँ जोड़ लो बाहर निकल लिए क्योंकि आप यह सोच रहे हो कि यह नहीं मेरी अनलिस है 100% एक्यूरेट है फिर आप लालच करते हो और लालच इस नाट गुड दूसरी चीज़ जब आपका लॉस हो रहा होता है लोग चलो profit के लिए एक बार को रुख जाते हैं यार profit हो रहा है ठीक है और अगर profit हुआ तो चलो जी हमारा 10% का profit हो हमने बुक कर लिया profit करना मेरी बात पर मान जाओग आपके पास time है maximum सवा तीन भी मच सोचो तीन बचके दो मिनट पांच मिनट खतम तीन बज़े तक हमें अपनी trade को खतम करना है क्योंकि तीन पंदरा के बाद कभी आपका broker आपके भिहाफ पे खुदी score off कर देगा तो आपको यह समझना है कि आपके पास टाइम है वह तीन ब loss book करना नहीं सीखोंगे ना होता क्या है market जब बंद हो रही होती और खुल रही होती है बहुत सब्सक्राइब होती है आपका profit भी ऐसे जा सकता है और आपका loss हो रहा होगा और वह कुछी seconds के अंदर 2000 का loss हो जाएगा वह कुछी seconds के अंदर वह 20,000 का loss भी हो सकता है और इसी तरीके से profit भी हो सकता है depending आपने कितनी quantity के हिसाब से purchase किया हुआ है अब बात आती है कि अगर loss हो रहा है और market opposite जा रही है नहीं समझ आ रहा है आपको तो फिर निकलना बहतर होता है अब मैं आपको यह बहुत सारी चीज़े बता रहा हूं टाइम लगता है एक प्रोफेशनल ट्रेडर बनने में टाइम लगता है और यह सारी चीज़े ने experience के साथ ही आती है बट लोग profit के लिए वेट नहीं करते है और loss के लिए वेट करते है ऑप्शन ट्रेडिंग का मतलब क्या है आपको ऑप्शन मिल रहमान लो थर्सडे की एक्सपायरी है तो जरूरी थर्सडे तक वेट करना भई है थीटा डिके भी तो होता है टाइम के साथ आपके ऑप्शन का प्राइस भी तो कम होता है तो अगर आप उसे गरोगे आप सेम दिन का वेट मत करो सेम डे सेल सेम डे बाई अब शौर्ट सेलिंग आपको थोड़ा वह समझ आया होगा बड़ मैं आपको यहां पे एक चीज़ और बताऊंगा जब मार्केट में ऐसा दिखता है ना कि मार्केट क्राश हो रही है या मार्केट ऊपर जा रही है सबसे इंप जाओगे तो पैसा गवाओगे तो ट्रेंड एनलिसिस को मास्टर गरो और उस पर टाइम लगाओ मैं आपको सच बता रहा हूं देरा सो मेनी वीडियो वीडियो जो आप देख सकते हो और भी बहुत सरे लोग हैं जो आपको बहुत अच्छी इंफरमेशन दे रहे हैं सीखो ग्यान जहां से मिलता है लो बट सीख के ट्रेड करो क्योंकि आप अगर ट्रेडिंग कर रहे हो तो इस वेरी रिस्की पैसा बनाना इतना भी असान नहीं होता आप एक इंजीनर बनने के लिए पढ़ाई करते हो डॉक्टर बनने के लिए पढ़ाई करते हो शेयर मार्केट म और कॉमेंट बॉक्स में लिंक है अब जिस मेर्जी ब्रोकर पर जाके अपना डीमेट अकाउंट जुरू खोल लीजे डीमेट खोल जाएगा तो आप ट्रेडिंग कर सकते हैं आपको मार्जन फेसिलिटी भी मिलती है आपको और भी कुस सवाल है तो आप नीचे कॉमेंट म सवालों के उपर हो सकती है और यूट्यूब पर वीडियो देख रहे हैं सब्सक्राइब करें बाइल एकन पर क्लिक करें फेस्बुक पर देख रहे हैं मैं फॉलो करें आप लिए नेक्स वीडियो तिल दा टाइम यूगो सेल्फमेट